नमस्ते मैं हुआ शुतोस और आप देख रहे हैं दिलललन टाप के जी एफ माने कोलार गोल्ड फील्ड्स लंबा वाला नाम भूल जाओ शार्टकट के जी एफ याद रखो ये कंड़ फिल्म दू पार्ट्स में आ रही है पहले पार्ट का ट्रेलर रिलीज हुआ और यूट् बना रहे हैं इसके बनाने तक 12 मिलियन व्यूज हो चुके हैं हाला कि इन व्यूज से फिल्म के अवकात नहीं आकनी चाहिए अच्छे ट्रेलर व्यूज और अच्छी ओपिनिंग के बाद ठेक साफ इंदोस्तान तीसरे दिन भरवारा कर बैट गई गई और के जी एफ का रोल यश ने किया है यश का असली नाम नवीन कुमार गौड है अवार डिनिंग एक्टर है कंडर एक्टर कुन भी लाकर सिन्यामे में पहचाना हुआ नाम है के जी एफ सत्तर के दशक में सिट है ट्रेलर में उसकी पैदाइश से लेकर गैंग्स्टर बनने तक के सीन है डा अलावा फिल्म में श्री निधी शिट्टी वशिष्ट सिम्हा बावबली में राजमाता शिवगामी देवी बनने वाली रम्या कृष्णन और मालविका अविनाश के खास रोल्स है अब वो बात जिसके लिए फिल्म का ट्रेलर खास है अंधेरे में भविता का एहसास करात का ट्रेलर है यश का रोल अगनिपत की अमताब की याद दिलाता है यश ने दैनिक जागरान अकबार से बदकही की थी वो भी यहां जान लिए थोड़ी बहुत कि उनके मताबिक पूरे भारत में पांच भासाओं में फिल्म एक ही दिन रिलीज हो रही है कंणड, तमिल, त प्रशांद भी मामूली आदमी नहीं है, 2014 में उग्रम फिल्म से टेब्यू किया और बाक्स आफिस की खिड की तोड़ दी, क्रिटिक्स के मुँपर फेवी गोंद चिपका दिया, उसे 2014 तक के कर्णर सिनेमा में बेस्ट फिल्म माना गया, इसलिए अगली फिल्म से भी इतन की गई है, यश का कहना है कि हमारा मुकाबला चेतरी फिल्मों या हिंदी फिल्मों से नहीं है, बलकि पूरे हालिवूर से है, पूरे भारत को हम एक ही मानते हैं, यह ट्रेलर आ गया है, देख लो फिल्म कैसी होगी, वो आने के बाद पता चलेगा, यह वाला वीडियो आप को ढूंड करके इंस्टाल कर लीजे, थैंक यू